जय हिंद विद्यार्थियों, क्या हालचाल? सब बढ़िया। चलते हैं आज की बेहतरीन सी क्लास की ओर, क्योंकि पिछली क्लास में मैंने महत्वपूर्ण तरीके से आपको आपको बता दें कि मौर्य काल के बारे में प्रमुख जानकारी दी थी, जो कि आपके एग्जाम के लिए तथा आपके जीवन के लिए अति महत्वपूर्ण होने का कार्य करता है। याद रखिएगा, यदि आप 2023 के अंतिम में एक बेहतरीन सी जॉब पाना चाहते हैं तो सीधा जुड़ जाना है future academy xyz से, क्योंकि यह एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो कि आपको फ्री में बेस्ट कंटेंट, बेस्ट मटेरियल देने का प्रॉमिस करता है, यानी वादा करने का कार्य करता है। तो भैया आपका समय ज़्यादा खराब नहीं करना है, सीधा आना है टॉपिक पर। जानदार शानदार सा टॉपिक है, आप देख रहे होगे। आज की वीडियो थोड़ी सी छोटी हो सकती है क्योंकि समय का अभाव है। हाँ, अशोक के उत्तराधिकारी की अगर प्रमुख रूप से बात करें तो 332 ईसा पूर्व में पाटलिपुत्र में अशोक की मृत्यु हो गई। समझ रहे हो, मृत्यु हो गई। इसके बाद मगध की गद्दी पर अशोक का जो पुत्र है कुंड कुंडाल बैठा, ठीक है। अच्छा, एक बात और समझो, यहाँ पर अशोक का कोई भी उत्तराधिकारी योग्य नहीं था और मौर्य वंश का अंतिम जो शासक था बृहद्रथ था, जो कि एक बृहद्रथ था, जो कि एक अयोग्य शासक और कमजोर शासक हुआ करता था। इसी कारण आपको बता दें, आपको बता दें इसी के कारण मौर्य वंश के पतन का एक प्रमुख कारण यह भी बना। आगे अगर बात करें, इसके शासनकाल में कलिंग नरेश खारवेल ने कलिंग कलिंग को मगध से स्वतंत्र करा लिया। क्या किया? कलिंग को मगध से स्वतंत्र कराने का कार्य किया और ये भी एक महत्वपूर्ण कारण रहा। आपको बता दें, ये महत्वपूर्ण बातें हैं कि अशोक जो था उत्तराधिकारी योग्य नहीं था, जो शासक था वो योग्य नहीं रहा। और अंतिम शासक की अगर बात करें बृहद्रथ, ये तो बहुत कमजोर शासक था और बहुत अयोग्य शासक था, जिस कारण आपको बता दें, आपको बता दें मौर्य वंश के पतन का एक प्रमुख कारण रहा। आपको बता दें, आगे देखिएगा, अशोक का जो युद्ध है, युद्ध नीति को त्याग देना एक मौर्य काल का प्रमुख कारण रहा। आगे सुनो, अशोक का बौद्ध धर्म के प्रति अत्यधिक झुकाव, ये भी प्रमुख कारण रहा कि अत्यधिक झुकाव मतलब बौद्ध धर्म में घुस गए, अरे नहीं हमारी साहब, अरे भैया श्री राधे श्री राधे, ठीक है ना। अब आप समझो, एक राजा हो तो राजा के पद को संभालना चाहिए, आपको समझना चाहिए, उसकी गरिमा को समझना चाहिए। अशोक ने बौद्ध भिक्षुकों को इतना दान दिया कि आर्थिक संकट को उत्पन्न हो गया। अब समझो ना, आप खुद भूखे बैठे हो, दूसरों को दान दोगे तो कहाँ गड़बड़ तो होंगी चीजें। आप समझो, पतन का सबसे बड़ा कारण अशोक का उत्तराधिकारी अयोग्य होना, अशोक की उत्तराधिकारी का अयोग्य होना ही था। साथ ही विभिन्न अधिकारी भ्रष्टाचार में क्या थे, लिप्त थे। और नोट में प्रमुख रूप से मैंने बताया, मौर्य काल, मौर्य काल में वर्ष की शुरुआत जुलाई के महीने से होती थी। याद रखना, ये थी बेहतरीन सी चीज़ें। और आपको बता सकता हूँ एक बात और, एक बार रिवीजन की और फिर उसके बाद बात करूंगा। अशोक के उत्तराधिकारी की बात करूं तो दो, दो सौ बत्तीस ईसा पूर्व, कितने कहना सर, दो सौ बत्तीस दो सौ बत्तीस ईसा पूर्व में अशोक की मृत्यु हो गई थी पाटलिपुत्र में। इसके बाद मगध की गद्दी पर अशोक का पुत्र कुंडाल, कुडाल बैठा। अशोक का कोई भी उत्तराधिकारी योग्य नहीं था। मौर्य काल का अंतिम जो शासक बृहद्रथ था, जो कि एक कमज़ोर तथा अयोग्य शासक था। इसके बाद अगर बात करें इसके आगे तो इसके शासनकाल में कलिंग नरेश खारवेल ने खारवेल ने कलिंग को मगध से स्वतंत्र करा लिया था। मौर्य काल के पतन के कारण बात करूँ तो अशोक के युद्ध नीति का त्याग देना, अशोक का बौद्ध धर्म पर अत्यधिक झुकाव, अशोक ने बौद्ध भिक्षुकों को इतना दान दिया कि आर्थिक संकट उत्पन्न हो गया और पतन का सबसे बड़ा कारण अशोक के उत्तर, अशोक के उत्तराधिकारी का अयोग्य होना भी था। इसके अलावा मौर्य काल के वर्ष की शुरुआत जुलाई के महीने से प्रारंभ होती है। भैया ये थी आज की जानदार सी क्लास, याद रखिएगा थोड़ा सा अभाव था समय का, इस कारण आपको बता दें इस कारण क्लास को थोड़ा सा छोटा करना पड़ा, परंतु चिंता मत करना। कल आपको बता दें, कल हम बात करेंगे शुंग वंश की। शुंग वंश की प्रमुख रूप से बात करने वाले हैं। बहुत जानदार शानदार वंशों का प्रारंभ हो चुका है, तैयारी में जुट जाओ, सिलेक्शन तो इस बार दिला के रहूँगा, चिंता तो करना नहीं, ठीक है। तो जो विद्यार्थी नए हैं वो जल्दी से वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और शेयर करके आए अपने यार दोस्तों और चाहने वालों के साथ, क्योंकि आज की जो वीडियो थी कहीं ना कहीं बेहतरीन के जब लाजवाब होने का कार्य कर रही थी। और इन्हीं चंद शब्दों के साथ विदा लेना चाहूँगा। जीवन में आनंदित रहिएगा और आगे बढ़ते रहिएगा। Thanks for watching. और इसका स्क्रीनशॉट प्रमुख तरीके से और महत्वपूर्ण तरीके से ले लीजिएगा। पीडीएफ के द्वारा भी चाहिए आपको तो लिंक मैं डाल दूंगा टेलीग्राम की, तो वहां से आप मुझसे जुड़ सकते हैं। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत। और भैया चैनल को सपोर्ट बनाए।